धन्यवाद भाई बनारसी जी। जब हम यहाँ कार्यक्रम देने, अच्छा आपको बता दें कि मेरी थोड़ी दूरदृष्टि ठीक है, इसका अर्थ दूसरा भी है कि मेरी नज़दीक की दृष्टि कम है। मैंने प्रशांत जी से बोला कि माइक का संचालन आप करें, क्योंकि जब मुझे दर्शक दिखाई देते हैं तो पोडियम नहीं दिखाई देता, और जब मैं पोडियम पे देखता हूं तो दर्शक नहीं दिखाई देता। प्रशांत जी ने बहुत खूबसूरत जवाब दिया कि यहाँ पे आए हुए सुधी श्रोता इतने बड़े हैं कि बड़े चीज़ें मैग्नीफाई होकर आपको दिखाई दे ही जाएंगी, और मंच पे उपस्थित इतने सम्मानित कविगण से मंच इतना बड़ा हो जाएगा कि वो भी आपको दिखाई देगा। तो निश्चित ही अभी बीबी आरती करते हुए मित्र ने कहा, आ, मुझे दो लाइन याद है, उसको मैं सुना दूं, फिर अपनी रचना पे आता हूं। पत्नी पीड़ित आधुनिक राम जैसे पति ने, पत्नी पीड़ित आधुनिक राम जैसे पति ने इस बार दूर तक स्वर्ण हिरन का पीछा किया। पत्नी पीड़ित आधुनिक राम जैसे पति ने इस बार दूर तक स्वर्ग हिरण का पीछा किया, ताकि सीता हरण हो जाए, ये बला टल जाए। पत्नी पीड़ित आधुनिक राम जैसे पति ने इस बार दूर तक स्वर्ण हिरन का पीछा किया, ताकि सीता हरण हो जाए, ये बला टल जाए। वापस आकर उसने जो मंजर देखा तो अपना माथा लिया ठोक, क्योंकि आधुनिक राम को हराने के लिए आधुनिक रावण ने सीता हरण की बजाय मंदोदरी को भी दिया छोड़। तो ये युद्ध की रणनीति होती है, तो न परेशान हो मित्र। एक झील थी मेरे भी दिल में, एक झील थी मेरे भी दिल में, चांद का घेरा भी था। एक झील थी मेरे भी दिल में, चांद का घेरा भी था, हसरतों का एक महल था, प्यार का डेरा भी था। एक झील थी मेरे भी दिल में, चांद का घेरा भी था, हसरतों का एक महल था, प्यार का डेरा भी था। भावनाओं की लहर थी, कामनाओं की तरंगे, भावनाओं की लहर थी, कामनाओं की तरंगे, साहिलों में वेग था, दिल में उठती थी उमंगे, पर खो गए हैं जिस जगह पर आरज़ुओं के समंदर, जिंदगी के रेत को मैं फिर वहीं से खोजता हूं।
आज जब मैं सोचता हूँ, आज जब मैं सोचता हूँ। एक झील थी मेरे भी दिल में चांद का घेरा भी था, एक झील थी मेरे भी दिल में चांद का घेरा भी था, हसरतों का एक महल था, प्यार का डेरा भी था, भावनाओं की लहर थी, कामनाओं की तरंगें, साहिलों में वेग था, दिल में उठती थी उमंगें, पर खो गए हैं जिस जगह पर आरज़ुओं के समंदर, जिंदगी की रेत को मैं फिर वहीं से खोजता हूँ। आज जब मैं सोचता हूँ, आज जब मैं सोचता हूँ। चाहतों का एक लम्हा, बंदा भैया, चाहतों का एक लम्हा प्यार की हो एक बाहें, चाहतों का एक लम्हा प्यार की हो एक बाहें, प्यार को तेरे हो पागल उम्र भर तरसी निगाहें। चाहतों का एक लम्हा प्यार की हो एक बाहें, प्यार को तेरे हो पागल उम्र भर तरसी निगाहें। उड़ रहा था ख्वाब में जो पंख लादे तन बदन पर, उड़ रहा था ख्वाब में जो पंख लादे तन बदन पर, डबडबाई आंख ले खुद पंख अपने नोचता हूँ। आज जब मैं सोचता हूँ, आज जब मैं सोचता हूँ। आह की जंजीर टूटी अनवरत धारा है फूटी, आह की जंजीर टूटी अनवरत धारा है फूटी, दूसरों से द्वेष क्या जब खुद ही अपनी किस्मत रूठी। रो रहा है दिल ये मेरा आज जब आंसू लहू के, रक्त रंजित हाथ ले रक्त अश्रु अपने पोंछता हूँ। आज जब मैं सोचता हूँ, आज जब मैं सोचता हूँ। आदेश है एक आध लाइन और और
आपको मैं रो, रोक ही नहीं सकता हूँ।
अरे भैया, स्पीड ब्रेकर की जरूरत पड़ती है। निकलने ही नहीं देती खुद अपने याद से तुम ही, निकलने ही नहीं देती खुद अपने याद से तुम ही, अदा से खींच लाती हो निशा के बाद से तुम ही। सिग्नल उस पर दूसरा मिल रहा था। निकलने ही नहीं देती खुद अपने याद से तुम ही, अदा से खींच लाती हो निशा के बाद से तुम ही। जिधर देखूं उधर हो तुम, जहां जाऊं वहां तुम हो। जिधर देखूं उधर तुम हो, सॉरी जिधर देखूं उधर हो तुम, जहां जाऊं वहां तुम हो। अगर हूं मौन संग तू मौन, अगर गाऊं सदा हो तुम। जिधर देखूं उधर हो तुम, अगर जिधर देखूं उधर तुम हो, जहां जाऊं वहां हो तुम। अगर हूं मौन संग तू मौन, अगर गाऊं सदा हो तुम। हकीकत में बुलाती हो, जगा कर ख्वाब से तुम ही, अदा से खींच लाती हो निशा के बाद से तुम।
कुछ इस अंदाज में चले। गगन पर चांद का पहरा सितारे कर रहे देखो, गगन पर चांद का पहरा सितारे कर रहे देखो, नदी के धार का निर्णय किनारे कर रहे देखो। गगन पर चांद का पहरा सितारे कर रहे देखो, नदी के धार का निर्णय किनारे कर रहे देखो। तुम्हारी हर इनायत से वफा के फूल खिलते हैं, तुम्हारी हर इनायत से वफा के फूल खिलते हैं, नदी मिलती है सागर से, घटा अंबर से मिलते हैं। छलक जाए न ये नजरें, नजारे डर रहे देखो, गगन पर चांद का पहरा किनारे कर रहे देखो। विभिन्न शहर से हमारे कविगण आए हैं, इनसे एक सवाल, और चूंकि ये बहुत प्यूरिफाइड नहीं है इसलिए आपसे आज्ञा चाहूँगा कि मैं वो पेज खोल लूँ। अभी दो चार दिन पहले हम प्रशांत सर बैठे थे तो कुछ चीज़ें निकल के आई थी। आप सभी विभिन्न शहरों से आए हुए शायर और शायरा महोदया से महोदय से प्रश्न है कि तेरे शहर में कहीं चिराग बिकता है क्या?
क्या बात, तेरे शहर।
तेरे शहर में कहीं चिराग बिकता है क्या? बहुत अंधेरा है, कहीं आफताब बिकता है क्या?
वाह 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 वाह
तेरे शहर में कहीं चिराग बिकता है क्या? बहुत अंधेरा है, कहीं आफताब बिकता है क्या? सुना है हर शय की हर शख्स की कीमत होती है। शय मतलब वस्तु, शख्स मतलब इंसान। तेरे शहर में कहीं चिराग बिकता है क्या? बहुत अंधेरा है, कहीं आफताब बिकता है क्या? सुना है हर शय की हर शख्स की कीमत होती है, किसी तिजारत में लेकिन ये आवाज़ बिकता है क्या?
वाह,
किसी तिजारत में लेकिन ये आवाज़ बिकता है क्या?
ये आवाज बिकती है क्या?
ये तो माँ सरस्वती की आशीर्वाद से ही मिलता है। वो जिसने, ध्यान दें चांदनी मैडम, वो जिसने कभी खंजर की फूलों से जिल्दसाजी की थी, वो जिसने वो जिसने कभी खंजर की वो जिसने कभी खंजर की फूलों से जिल्दसाजी की थी, वही फिर पूछता है कहीं गुलाब बिकता है क्या?
है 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 है
वो जिसने कभी खंजर की फूलों से जिल्दसाजी की थी, वो जिसने कभी खंजर की फूलों से जिल्दसाजी की थी, वही फिर पूछता है कहीं गुलाब बिकता है क्या? सफ़े बिकते हैं। सफ़े मतलब पन्ना।
सफ़े बिकते हैं, कलम बिकता है, रोशनाई बिकती है।
क्या बात,
कागज कलम दवात। सफ़े बिकते हैं, कलम बिकता है, रोशनाई बिकती है, कभी सुना है तहरीरे जवाब बिकता है क्या।
वाह
लिखावट। सफ़े बिकते हैं, कलम बिकता है, रोशनाई बिकती है, कभी सुना है तहरीरे जवाब बिकता है क्या। बहुत अंधेरा है, कहीं आफताब बिकता है क्या।
वाह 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 वाह।
तेरे शहर में कहीं चराग बिकता है क्या।
अभी और है,
एक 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 सुना दें और
स्वागत है।
इजाजत नहीं होगा तो आप ही के आदेश से चलेंगे,
नहीं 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 नहीं, हमें हमें लगा दूसरे राउंड में भी सुनाएंगे। स्वागत है, पढ़िए, एक और सुना दीजिए।
आदेश अगर मन से हो तभी।
अरे मन से है, स्वागत है, स्वागत है भैया।
बहुत धन्यवाद।
इस समय मैं निवेदन करने के मोड पे हूं, आदेश करने के मोड पे आप लोग हैं, क्योंकि कार्यक्रम का सारा लिफाफा अभी आप ही लोगों के पास है।
नहीं भैया, हमारा आप बिल्कुल निश्चिंत रहें, आपके आदेश या आग्रह से लिफाफे का कोई संबंध नहीं है। ये टिप्पणी नोट कर ली जाए।
पढ़िए पढ़िए, स्वागत है।
इस चेहरे के बाहर कोई, भीतर कोई रहता है, एक है सबसे परिचित चेहरा, एक अपरिचित रहता है।
वाह
एक है सबसे परिचित चेहरा, एक अपरिचित रहता है। जैसे आप हमें केमिस्ट्री टीचर जानते थे, लेकिन ये चेहरा अपरिचित रह जाता है। इस चेहरे के बाहर कोई, भीतर कोई रहता है, एक है सबसे परिचित चेहरा, एक अपरिचित रहता है। बाहर आपाधापी है, कुछ भी होना काफी है, मिलते हैं सब ऊपर से, घर के हो या बेघर के। बाहर सब कुछ सुनता है, अंदर अनबुझ गुनता है। सुख दुख के गलियारे में, जुगनू बने अंधियारे में, तेरा है ये मेरा है, सुंदर रैन बसेरा है। बाहर बनती बड़ी मीनारें, अंदर कुछ तो ढहता है। एक है सबसे परिचित चेहरा, एक अपरिचित रहता है। एक है सबसे परिचित चेहरा, एक अपरिचित रहता है। एक बाहर की यात्रा, एक अंदर की यात्रा। जग में आना जाना है, जीवन एक फसाना है, ढोते हो संसार यहाँ, अहंकार का भार यहाँ, इनसे उनसे बैर भी है, भले बुरे का खैर भी है, फूल भी है और कांटे भी, गूंज भी है सन्नाटे भी, सच और झूठ में दूरी है, चुप रहना मजबूरी है, भले नहीं कहता पर अंदर सच का दीपक जलता है।
एक है सबसे परिचित चेहरा, एक अपरिचित रहता है। क्या क्या सपने, मैं थोड़ा सा तेजी से चल रहा हूं क्योंकि समय की बाध्यता है और आयोजक होने के नाते मुझे भी उसका पालन करना है। क्या क्या सपने टूट गए, जो थे अपने छूट गए, कितने उलझे उलझे हो, कहते हो पर सुलझे हो, पाने की अभिलाषा है, दरिया होकर प्यासा है। तो मत ढूंढो बाजारों में, किसे मिला पाषाणों में, दुनिया एक छलावा है, चेहरा एक भुलावा है, बाहर का चेहरा भीतर के चेहरे को ही छलता है। एक है सबसे परिचित चेहरा, एक अपरिचित रहता है। बहुत धन्यवाद, बहुत धन्यवाद, बहुत धन्यवाद।